जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? Curve display versus flat display, कौन अच्छा है?
भाई मुझे तो Curve Display पसंद आता है।
ये सब कहने की बातें हैं भाई, Flat Display के अपने मजे।
वेट, मैं करता हूँ कंफ्यूजन क्लियर। Curve Display कितनी अच्छी है, कितनी बुरी है, Flat Display कंपैरिजन में क्या कैसे, सब कुछ आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी, क्योंकि अभी Curve Display हमने देख लिया है मिड रेंज फोन में। मिड रेंज फोन जैसे कि हमने LAVA agni 2 में देखा, जैसे हमने Moto edge 40 में देखा, और जैसे हमने देखा रियलमी के 11 सीरीज के अंदर। ये फोन 20 से तीस हजार रुपए के बीच में आते हैं कंपेयर टू फ्लैगशिप फोन, क्योंकि आपको पता ही है पहले Curve Display किसमें आती थी मोस्टली। जो आपने देखा होगा सबसे पहले जैसे Samsung के फ्लैगशिप फोन में आता है, Samsung के नोट सीरीज में आते हैं, उसके बाद मल्टीपल फोन है हमारे पास। एग्जाम्पल के तौर पे वन प्लस का फोन है हमारे पास, Xiaomi ने अपने अल्ट्रा सीरीज में ये Curve Display देके दिखाया। बेसिकली ये महंगे फोन में ज्यादा देखने को मिलता था। इनफैक्ट Xiaomi ने तो Mi Mix Alpha जैसा कॉन्सेप्ट भी दिखाया था, प्रोटोटाइप बेसिकली। सबसे पहले आप नॉर्मली smartphone में एक Flat Display देखते हो और आपको ये Display अलग अलग फोन में अलग अलग रेट में मिलती है और अलग अलग क्वालिटी के साथ ये सब Display आते हैं। तो वीडियो के एंड तक मैं अभी वापस आता हूँ Flat Display पे कौन बेटर है, किसके लिए बेटर है, जो भी है। लेकिन अभी चलते हैं Curve Display की बात करते हैं। Curve Display बेसिकली किनारों से Display मुड़ी हुई होती है, जिसको आप फील कर सकते हो, जिसको आप देख सकते हो। एक बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको बताना चाहूंगा, जो ये Flat Display होती है ना, इसको बेसिकली बोला जाता है टू डी Display. फिर उसके बाद एक कॉन्सेप्ट आया था two point five D curve glass, सुना आपने? जैसे ये मैं दिखा रहा हूं, इस Display को देखो आप, है फ्लैट बट कॉर्नर से हल्का सा कर्व कर दिया इसको। ऐसे बहुत सारे फोन देखने को मिलेंगे जिससे फोन का फ्रंट फील बेटर होता है, फिनिशिंग बेटर आती है। ये एक्चुअली कॉर्नर से हल्का सा एक कर्वी फॉर्म दे दिया जाता है, बट बॉटम साइड से यानी कि Display का दूसरा पार्ट वो बिल्कुल फ्लैट होता है। लेकिन इसी कॉन्सेप्ट को जब आगे लेके जाया गया smartphone की लिस्ट में, तब Samsung का एक फोन याद होगा आपको, उसका नाम था गैलेक्सी नोट एज, जिसमें एक साइड तो प्लेन है, देखो आप, एक साइड ये पूरा कर्व दे रखा है इन्होंने। अब इस फोन में तो एक साइड कर्व था, इसको दोनों साइड बनाया जा सकता है। और ये करने के लिए जाहिर सी बात है कुछ एक प्रोसेस यूज होता है, थर्मोफॉर्मिंग टेक्नोलॉजी यूज होती है, जिसके बाद इन चीजों को ऐसा शेप दिया जाता है। तो एक्स्ट्रा कॉस्टिंग ऐड होता है ब्रांड का। तो शुरू में ये नया था, महंगा था, महंगे फोन में देखने को मिला। इनफैक्ट रियल लाइफ में मैंने जो फोन जिसे देख के मैं सबसे ज्यादा हैरान हुआ था वो था Samsung Galaxy S8। वो फोन बहुत ज्यादा कर्व था और पहले कभी देखा नहीं था। तो जब उसके आइकन्स वगैरह को एक्सपीरियंस करते थे Flat Display के कंपैरिजन में, ऐसा लग रहा है चीजें बाहर हैं, फ्लोट कर रही हैं Display के ऊपर। एक्चुअली बाहर होती नहीं थी, बट ऐसा फील होता था। कहीं कमेंट में आपको अच्छा चीजें बाहर दिख रही हैं, बाहर नहीं दिख रही थी, बट ऐसा फील होता है। बट जो भी था, Curve Display क्या और था, अट्रैक्शन बनता चला जा रहा था लोगों के बीच में। Curve Display के फायदे बताता हूँ पहले, फिर नुकसान पे आते हैं। पहला, जाहिर सी बात है ये अट्रैक्टिव लगता है, बेसिक सी चीज। सेकंड, जब Curve Display पे वीडियो देखते हैं या आइकन्स देखते हैं, ये सारी चीजें ना Flat Display से बेटर एक्सपीरियंस फील करा सकती है आपको। शुरू में ऐसा लगता है चीजें काफी हद तक थोड़ा सा कर्व होने की वजह से पॉपअप करके शो करती हैं, ऐसा मुझे लगता है पर्सनली जब मैं एक्सपीरियंस करता हूँ। Curve Display के साथ तो जब इनको जेस्चर को स्वाइप किया जाता है, काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, मतलब क्योंकि हमारी फिंगर भी उसी हिसाब से स्वाइप होती है ना। और एक पॉइंट Curve Display होने की वजह से कॉर्नर्स का हम ज़्यादा फायदा लेते हैं, तो Display को स्लाइटली, बहुत ज़्यादा नहीं, बड़ा बना सकते हैं सेम फॉर्म फैक्टर में। और सबसे यूनिक फायदा जिसकी वजह से आप अट्रैक्ट होते हो कि ये अलग दिखता है। जब ये सबसे कोई भी चीज़ अलग दिखती है तो वो अपने आप को एक अलग पहचान देती है। अब मैं कमियों की बात करूं जो मैंने real life, I mean real time में फेस की है। <laughs> पहला कमी जो बहुत बड़ी नहीं है बट हाँ नोटिस होता है, ध्यान से नोटिस करना आप, Curve Display है ये, सामने से काफी अट्रैक्टिव लगता है, बट जैसे ही मैं इसको शिफ्ट करूंगा ये कॉर्नर देखना आप, इधर या फिर इधर एक अलग सा कलर दिखाई देगा। अभी व्हाइट है तो थोड़ा सा ज्यादा नोटिस होगा, ब्लैक पार्ट कर दूंगा तो उतना नोटिस नहीं होगा। तो इट डिपेंड्स कि Display पे क्या कंटेंट दिख रहा है। बट हाँ, रियल लाइफ में एक चीज प्रॉब्लम क्रिएट ये करता है, अगर मैं Amazon पे Galaxy S23 Ultra का टेम्पर्ड ग्लास सर्च करता हूँ तो ऑप्शन आपको इजीली मिल जाएंगे, लेकिन एक तो ये महंगे हैं, या फिर Motorola Edge 40 का टेम्पर्ड ग्लास अगर सर्च करते हैं, जो कॉस्टिंग है एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा और ऑप्शन थोड़े कम देखने को मिलेंगे। तो ऑप्शन कम है, अप्लाई करना मुश्किल होगा नॉर्मल के कंपेरिजन में, और ऑफलाइन में भी जब इनको आप लेने जाओगे तो बहुत ज्यादा ऑप्शन देखने को नहीं मिलते। लाइक फ्लैट स्क्रीन में तो आपको पचास रुपए का भी मिलता है, सौ रुपए का भी मिलता है, पाँच सौ का भी मिलता है। अब आप कहोगे नहीं भाई ऑनलाइन तो हम टेम्पर्ड ग्लास मंगा लेंगे, प्रॉब्लम क्या है? बिल्कुल आप मंगा सकते हो, बट मैं क्वेश्चन वहां उठा रहा हूं क्योंकि अब ये फोन मिड रेंज में आ चुके हैं, मतलब ज्यादा यूजर, जब आप एक लाख रुपए का फोन खरीदते हो तब आप एक हजार का टेम्पर्ड ग्लास, दो हजार का टेम्पर्ड ग्लास लगा सकते हो, बट सेम टाइम पे जब आप बीस हजार का फोन खरीदते हो, तीस हजार का फोन, तब आप एक हजार रुपए का टेम्पर्ड ग्लास नहीं लगा सकते हर बार, क्योंकि टेम्पर्ड ग्लास कभी भी क्रैक हो सकता है और लगाना पड़ता है, बिकॉज Display ब्रेक कभी भी हो सकती है, कोई भी प्रोटेक्शन हो। मान लो आप विलेज एरिया से हो, वहां के मार्केट में तो मुश्किल हो जाएगा इसका टेम्पर्ड ग्लास मिलना कर्व स्क्रीन का जल्दी, तो थोड़ी दिक्कतें आ सकती है, डिपेंड करता है आप कहाँ रहते हैं। और एक प्रॉब्लम जिसको बोला जाता है अनवांटेड टचेस, जैसे एक फ्लैट फोन है तो मेरे जो स्किन पार्ट है ना फिंगर्स का, वो Display तक नहीं जाता, बट सेम टाइम एक Curve Display में जब भी मैं ऐसे होल्ड करता हूँ तो मेरा फिंगर टच करता है Display को। कर्व कम ज़्यादा होगा तो ये कम ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ये अनवांटेड टचेस की कहानी कहाँ तक सच है रियल लाइफ में। जैसे मैंने मिड रेंज का ही फोन लिया, ये Realme 10 Pro Plus है, आप ध्यान से देखना, यहाँ मैं टैप करूंगा तो ये ऑप्शन आ जाते हैं ना टच होते ही, देखना साइड में टच हो रहा है Display बट ऑप्शन नहीं आते, क्योंकि यहाँ पे ऐसे काम नहीं करता जल्दी। देखो भाई अभी जो फोन आते हैं इनमें अनवांटेड टचेस की दिक्कत इतनी ज्यादा देखने को नहीं मिलती, बट यस समटाइम जैसे ये मैं Display पे वीडियो देख रहा हूँ, मेरे एक हाथ की फिंगर Display पे टच हो रखी है, दूसरे फिंगर से मैं टैप कर रहा हूँ तो जो ऑप्शन आता है ना वो काम नहीं कर रहा है, बट जैसे इसको हटाता हूँ काम करने लग जाएगा। तो इस तरह से एक दो सिचुएशन में कहीं कहीं देखने को मिल सकता है, हमेशा ऐसे देखने को नहीं मिलता। बट जो लोग गेमिंग करते हैं डेफिनेटली गेमर्स के लिए Curve Display अच्छा नहीं होता, लेकिन सेम टाइम ये डिपेंड करता है Display कम कर्व है कि ज़्यादा कर्व है, ये कम या ज़्यादा देखने को मिल सकता है। हाँ, लेकिन मैं कहूँ जैसे smartphone गिरने के बाद टूटने के चांसेस क्या रहते हैं, फ्लैट फोन के कंपैरिजन में जो Curve Display वाले फोन होते हैं ये जल्दी टूट जाते हैं। रीजन नंबर वन, इसके Display ज़्यादा कॉर्नर तक होती है, तो समटाइम्स फोन ऐसे अगर कॉर्नर से भी गिरता है तो यहाँ पर रिस्क होता है। एक और प्रैक्टिकल पॉइंट आता है, आप रियल लाइफ में कहेंगे हम तो भाई बैक कवर लगाते हैं। ये है मेरे पास एक फ़ोन LAVA agni 2, ये इसके साथ ट्रांसपेरेंट कवर मिला था, मैंने वही लगाया हुआ है। अब आप ध्यान से देखना, इसको ऐसा ही बनाया जाता है कि Display तक ना जाए, नहीं तो कर्व का एक्सपीरियंस खराब कर देगा ना। बैक कवर यहाँ फिनिश हो जा रहा है जबकि Display इसके ऊपर है। सेम टाइम पे ये एक फ्लैट फोन है, बस इसका <laughs> कवर रियल लाइफ में यूज हो रहा है तो ट्रांसपेरेंट से ब्राउन हो गया। इसको जब मैं लगाता हूँ ना इस पे, ये पार्ट Display से बाहर रहता है कवर का। ये फ्लैट फोन नीचे गिरता है तो Display पे इम्पैक्ट कम जाने के चांस है। ये Curve Display अगर गिरेगा तो Display बाहर रहती है तो डैमेज के चांसेस बढ़ते हैं। हालांकि ऐसा भी नहीं कि बहुत अनसेफ है, क्योंकि Curve Display ऊपर नीचे से कर्व नहीं होती ना, तो ये प्लास्टिक पार्ट ऊपर उठा हुआ है, साइड में नीचे है, इधर ऊपर है। इसकी वजह से जब ये गिरेगा तो ये बचाएगा थोड़ा impact, but considering flat phone जिसके चारों तरफ वो प्लास्टिक पार्ट है, उससे थोड़ा रिस्की होता है। इसी में एक पॉइंट एक्स्ट्रा ऐड होता है, जब आप रिपेयर कराने जाते हो Flat Display के कंपैरिजन में Curve Display ज़्यादा कॉस्ट आपको देना पड़ेगा। For example Realme 9 Pro Plus में Flat Display है, सो स्क्रीन कॉस्ट है 6199, बट Realme 10 Pro Plus में Curve Display है तो स्क्रीन कॉस्ट ऑलमोस्ट 2000 बढ़ जाती है। बट ये ऊपर नीचे भी हो सकता है, लाइक 11 Pro Plus का कॉस्ट 7000 है। Motorola Edge 40 Curve Display के साथ आता है, display price 8000, but S30 display cost 7000। अब बिगेस्ट क्वेश्चन आता है, Curve Display अच्छा होता है कि बुरा होता है? ये बड़ा ही टिपिकल क्वेश्चन है। मुझे पर्सनली Curve Display पसंद आता है, बट सेम टाइम में Curve Display बहुत से लोगों को पसंद नहीं आता, तो ये डिबेट का मामला बन जाएगा। लेकिन हाँ, ये चीज सच है कि एक लेवल से ज्यादा Curve Display बनाना बेवकूफी हो सकती है ब्रांड के लिए। जैसे Huawei Mate 30 Pro में दिया गया था, वाटरफॉल Display का नाम दिया गया था, उस पर कौन सा बैक कवर लगेगा मुझे नहीं पता, और बैक कवर लगाएंगे कहां तक, आगे ले गए ज्यादा तो Display खराब हो जाएगा एक्सपीरियंस, और पीछे ले गए तो टूटने का एक्सपीरियंस बढ़िया वाला खराब होगा। मे बी यही रीजन हो Samsung कभी S8 में कितना Curve Display देता था, फिर ऐसे करते करते S9 S10 आया, कर्व कम हो गया, धीरे धीरे S20 सीरीज में कर्व और कम हो गया, अभी तो फिर उसके बाद S23 सीरीज में एक डिफरेंट टाइप का कर्व दिया गया है, हल्का सा शार्प सा कॉर्नर से कर्व होता है, अनवांटेड टचेस और कम हो गए, एक्सपीरियंस खराब नहीं होने देता। बट हाँ, टेम्पर्ड ग्लास ढूंढना उसके लिए भी थोड़ा मुश्किल तो होगा। मैंने दोनों चीजें शेयर करने की कोशिश की, आपको बस ऐसे समझना है, एक Flat Display वाला फोन प्रैक्टिकलिटी या ड्यूरेबिलिटी के मामले में ज्यादा प्रैक्टिकल है Curve Display से, जैसे Curve Display ज्यादा प्रैक्टिकल है किसी भी फोल्डिंग फोन में आने वाले प्लास्टिक Display से। उसको डस्ट से बचाओ, पंक्चर कर दिया तो पिक्सल डेड हो जाएंगे। लेकिन तीनों के अपने अपने यूज है और अपनी अपनी आपकी पसंद बन जाती है। फोल्ड भी बिक रहा है, Curve Display भी बिक रहा है मार्केट में, Flat Display भी बिक रहा है मार्केट में। एज अ रिव्यूअर, क्योंकि मैंने ये सारे फोन एक्सपीरियंस किए तो मैंने अपना रियल एक्सपीरियंस बताया कि रियल लाइफ में क्या मिलता है, सारी कहानी को साइड में करके, ताकि आप डिसीजन ले पाए कि आप कितना टेम्पर ग्लास पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपसे फोन कितना टूटता है नहीं टूटता, या आप कितना डिजाइन प्रेफर करते हैं, या जो भी है। आपको हेल्प जरूर करेगी ये वीडियो, क्योंकि मे बी और फोन आए Curve Display के साथ। तो ये मैंने Good and Bad जो कहा था शुरू में सब बता दिया। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।